adani ग्रुप के शेयर में फिर से मेरी नज़र गई अदानी एंटरप्राइजेस पे, जो अब 1700 के भी नीचे आया है। खुश, कोई एक्सपेरिमेंट? मैं वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूँ experiment, no buy no sell, only experiment.
Word का you know चुनाव किया आपने। मैं कहूँगा अवॉइड करिए एक्सपेरिमेंट, because वैसे ही मार्केट इतने वॉलेटाइल हो रखे हैं कि आप कुछ भी करें तो एक्सपेरिमेंट जैसा ही फील हो रहा है फिलहाल तो। और देखिए ये जो इसकी बाउंस हैं, जो राइज हैं, ये सस्टेन्ड नहीं है। तो इस ग्रुप में जो कुछ और स्टॉक्स हैं जैसे अंबुजा सीमेंट हो गए, Adani ports also to some degree, ये कुछ स्टॉक्स हैं जिनमें आप you know perhaps जैसा वर्ड यूज कर रहे हो एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। Adani enterprises not so much. एक क्विक you know thirty second लूंगा on you know what you just mention. You know सत्रह हजार की जो कॉल और पुट है दोनों में ही अच्छा खासा बेस है, तो कहीं ना कहीं मार्केट पार्टिसिपेंट्स को लग रहा है कि you know इसी लेवल के आसपास है, मान लीजिए यहीं से पचास सौ पॉइंट की जो रेंज है इसी में मार्केट शायद एक्सपायर हो जाएंगे और कल ही है expiry, not too far away. तो इसलिए आप थोड़ा सा लैकलस्टर मार्केट देख रहे हैं। And I agree with you कि इस <laughs> मार्केट में शायद ऑप्शन सेलर्स जो हैं इनकी ज्यादा बल्ले बल्ले हो सकती है कंपेयर टू ऑप्शन बायर्स। तो uh, बिल्कुल बाय करने से पहले uh, थोड़ा सा सोच विचार करके फिर you know entry करें।
ये हमने आपके लिए रख भी दिया है उनतीस तारीख की। अगर आप कॉल पुट अभी की भी चेक करें ना सत्रह हज़ार रुपये की, तो आप देख रहे हैं पाँच परसेंट तो पुट टूट रही है और कॉल भी टूट रही है करीब करीब दस परसेंट, और दोनों के अंदर ओपन इंटरेस्ट है, यानी कि ठीक ठाक ओपन इंटरेस्ट के साथ आज दोनों के प्रीमियम्स को खाया जा रहा है। चंदन, आपकी तरफ से कोई आ, आ, कोई एनालिसिस मार्केट के अंदर इस समय क्या किया जाए, या फिर कई बार ऐसा होता है ना शांति से बैठा जाए, कुछ कुछ वैसा है क्या ये बाजार, कुछ ना करें, बैठे रहें, सिर्फ देखते रहें?
देखिए दो चीज है, यदि आपको कुछ नहीं करना है तो वो भी कर सकते हैं। ओवरऑल आप देखो कि पिछले सात आठ दिनों से बाजार एक दायरे में है, नीचे में सोलह आठ सौ, ऊपर में सत्रह दो सौ, दोनों तरफ फॉलो अप नहीं है। सेलिंग का पेस भी नहीं बन रहा है क्योंकि हम मेजर सपोर्ट को टेस्ट किए हैं, बट बाइंग भी नहीं आ रही है फॉलो अप में क्योंकि हम मेजर ट्रेंड नेगेटिव है, ग्लोबल चिंताओं से हम ज्यादा परेशान हैं। और यूजुअली हमने देखा है कि बाजार जब वीक रहता है तो जब तक एक्सपायरी नहीं रहती है वो वीकनेस खत-, खत्म नहीं होती है। तो I think एक दिन का और पेन है, झेल लीजिए। कल के बाद यदि बाजार यहाँ पे टिकता है तो जरूर उस टिकावट पे हम बाजार में भरोसा जताएंगे। But as of now sell on bounce का स्टेंस कंटिन्यू रहेगा जब तक इमीडिएट में सत्रह हजार सत्तर का लेवल नहीं निकलता है। मेरे हिसाब से बाउंस बिकवाली में तब्दील होंगे। नीचे में भी ज्यादा डाउन साइड नहीं है, सोलह नौ सौ के डाउन साइड है। तो ऐसे मार्केट में आप यदि ऑप्शन बायर हो तो ऑप्शन बायर नहीं होके स्ट्रेटेजी बनाओ, या फिर आप ऑप्शन राइटिंग करके स्ट्रेटेजी बनाओ, जैसा कि यहाँ पे आयरन बटरफ्लाई बना सकते हैं, आयरन कोंडोर बना सकते हैं, या फिर बाउंस आए तो बेयर पुट स्प्रेड बना लो। इस तरह के ट्रेड आपको इस बाजार में करने पड़ेंगे, तभी ये बाजार आपको टिकने देगा। अदरवाइज आप ऑप्शन बाय या कॉल बाय करो या पुट बाय करो, पंद्रह बीस पॉइंट के स्टॉप लॉस की बाजार इज्जत ही नहीं देगा। पांच से आठ पॉइंट में आपका, पांच से आठ मिनट में आपका एसएल ट्रिगर हो जाएगा। तो इन सब चीजों को ध्यान रखें, इन सब चीजों को ध्यान में रख के ट्रेड करें। रिस्क मैनेजमेंट करना बहुत जरूरी है।
वर्ड आप इस्तेमाल कर रहे हैं, इज्जत नहीं देगा, दूसरा झेल लीजिए मार्केट को।
<laughs> झेल लीजिए। <laughs>
और मेरा तो आपके वाला फर्स्ट ऑप्शन मेरे को बड़ा प्यारा लगा, चुप करके बैठ जाओ।